नमस्कार साथियों, स्वागत है आप सभी लोगों का पटवारी की टेस्ट सीरीज नंबर तीन में। जो भी विद्यार्थी पटवारी का पेपर दे रहे हैं वो लोग इन टेस्ट सीरीज को पेपर देने से पहले एक बार जरूर देख लें, क्योंकि ये आपके बहुत ही काम की हैं, बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल है। और हाँ दोस्तों, सत्यादि शर्मा क्लासेस की ये टेस्ट सीरीज हैं। यदि उनको कोई समस्या होती है या वो नहीं चाहते कि इससे हम पढ़ाएं तो कोई दिक्कत नहीं है, वो हमारे लिए एक मैसेज कर देंगे तो हम उनकी ये क्लासों को डिलीट कर देंगे। नंबर डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है, कोई भी लीगल एक्शन लेने से पहले वो इन क्लासों को अगर बोल देंगे तो हम उनको हटा देंगे। चलिए दोस्तों, हर बार की तरह लेट ना करते हुए अपन चालू करते हैं। इन टेस्ट सीरीजों को आप लोग ज्वाइन कर लीजिए, ये बहुत ही अच्छी हैं, बहुत ही ज़्यादा आपके लिए हेल्पफुल हैं। चलिए चालू करते हैं अपन। अपने टेस्ट दो हो चुके हैं, ये तीसरा टेस्ट है। सामान्य hindi के पार्ट पर अपन आते हैं। सबसे पहले इसमें गद्यांश दिया गया है, इस गद्यांश को पढ़ते हैं, फिर इसके आंसर लगाएंगे। दिए गए गद्यांश को पढ़कर दिए गए प्रश्नों के उत्तर दीजिए। एक अंग्रेज डॉक्टर कहता है कि किसी नगर में दवाई लादे हुए बीस गधे ले जाने से एक हसोड़ आदमी को ले जाना अधिक लाभकारी है। हंसी शरीर के स्वास्थ्य का शुभ संवाद देने वाली है। वह एक साथ ही शरीर और मन दोनों को प्रसन्न करती है, पाचन शक्ति बढ़ाती है, रक्त को चलाती है और अधिक पसीना लाती है। हंसी एक शक्तिशाली दवा है। एक डॉक्टर कहता है कि जीवन की मीठी मदिरा है। डॉक्टर डुएंड कहते हैं कि आनंद से बढ़कर बहुमूल्य वस्तु मनुष्य के पास और नहीं है। कॉरलाइल एक राजकुमार था, संसार त्यागी हो गया था। वह कहता था कि जो जो हंसता है वह कभी बुरा नहीं होता। जी से हंसो तुम्हें अच्छा लगेगा। अपने मित्रों को हंसाओ वह अधिक प्रसन्न होंगे। शत्रुओं को हंसाओ तुमसे कम घृणा करेंगे। एक अनजान को हंसाओ तुम पर भरोसा करेंगे। उदास हो हंसाओ उसका दुख घटेगा। निराश को हंसाओ उसकी आशा बढ़ेगी। एक बूढ़े को हंसाओ वह अपने आप को जवान समझने लगेगा। एक बालक को हंसाओ उसके स्वास्थ्य में वृद्धि होगी। आप देख रहे होंगे कि अभी तक जितना पढ़ा है वो एक तरीके से केंद्र में किसके है, हंसी के। इसके केंद्र में मुख्य पात्र अगर देखा जाए तो वो हंसी है। वह प्रसन्न और प्यारा बालक बनेगा। पर हमारे जीवन का उद्देश्य केवल हंसी ही नहीं, हमको बहुत काम करने हैं। तथापि उन कामों में, कष्टों और चिंताओं में एक सुंदर आंतरिक हंसी बड़ी प्यारी वस्तु भगवान ने दी है। चलिए अब अपन देखते हैं। अंग्रेज डॉक्टर ने दवाई से लदे बीस गधों की बजाय एक हसोड़ को ले जाना अच्छा माना है। दवाइयाँ महंगी पड़ती हैं। हसोड़ व्यक्ति बीमारियों को हंसी से भगा देता है। हसोड़ गधों से कम नहीं होते। गधे बहुत परेशान हैं। बताइए क्या इसका आंसर होगा पहले वाले का? बिल्कुल आप बिल्कुल सही जा रहे हैं। इसका जो आंसर है वो दूसरा होगा। हसोड़ व्यक्ति बीमारियों को हंसी से ही भगा देता है। क्लियर? चलिए आगे बढ़ते हैं। कार्लाइल के अनुसार हंसी से शत्रु का दिल द्वेष से भर जाता है, घृणा से भर जाता है, घृणा कम हो जाती है, वार करना भूल जाता है। अपन को वही करना है जो उसमें लिखा है, इस बात को याद रखिएगा, है ना। इसमें अपना दिमाग नहीं लगाना, अपने दिमाग से मतलब है कि बात अगर देखी जाए तो आगे चलकर चारों चीजें इसमें सही लग रही हैं हमको, है ना। लेकिन जो पैराग्राफ है उसमें लिखी है क्या, तो पैराग्राफ में लिखा होना जरूरी है। इस बात पे आप लोग ध्यान जरूर दीजिएगा। तो दूसरे का आंसर क्या हो जाएगा, घृणा कम हो जाती है, क्योंकि उसमें घृणा की उन्होंने बात की है।
चलिए, हंसी शरीर के लिए कैसे लाभदायक है? वह पाचन शक्ति बढ़ाती है, रक्त प्रवाह तीव्र करती है, अधिक पसीना लाती है, उपर्युक्त तीनों। तो इसमें चौथा सही हो जाएगा क्योंकि उन्होंने तीनों बातों को कहा है, है ना। चलिए, शुद्ध वर्तनी वाले शब्द का चयन करिए। कवियित्री, कवित्री, कवियत्री, कवयित्री। बताइए दोस्तों, ये काफी बार प्रश्न आ चुका है। आप लोगों ने यदि पहले परीक्षाएं दी होंगी या नॉर्मल अन्य टेस्ट सीरीजों को भी ज्वाइन कर रखा होगा तो आप लोगों ने देखा होगा कि ये प्रश्न जो है वह आता ही है, कवित्री वाला। बताइए कौन सा आंसर सही होगा? चौथा का चौथा आंसर है कवयित्री, यही इसका सही आंसर है। निम्न में से शुद्ध वर्तनी वाला शब्द है उज्ज्वल, उज्ज्वल, उत्ज्वल या उत्ज्वल। बताइए कौन सा आंसर इसमें सही है? तो इसमें दोस्तों दो दूसरा वाला सही है, याद रखिएगा जो दो जा होते हैं ये दोनों ही आधे होते हैं। उत धन ज्वल, ता का जा में परिवर्तन हो जाता है, व्यंजन संधि है। क्लियर। किस शब्द में उपसर्ग का प्रयोग किया गया है? उपकार, लाभदायक, पढ़ाई, अपनापन। किस शब्द में उपसर्ग का प्रयोग किया गया है? बताइए। कितना सरल प्रश्न है, तुरंत बता देंगे सर जी उपकार, है ना। उपकार में उप जो है वह उपसर्ग है। क्लियर। कृदंत प्रत्यय जोड़े जाते हैं विशेषण में, संज्ञा में, सर्वनाम में, क्रिया में। बताइए क्या इसका आंसर होगा? कृदंत प्रत्यय जोड़े जाते हैं क्रियाओं में। किसमें जोड़े जाते हैं दोस्तों? क्रियाओं में। क्लियर। चलिए नीचे आते हैं। रिक्त स्थान के लिए उचित मुहावरे का चयन कीजिए। इस वर्ष मेरा बैल भी मर गया और चोरी भी हो गई, इसी को कहते हैं दाल में कुछ काला है, कंगाली में आटा गीला, काला अक्षर भैंस बराबर, एक पंथ दो काज। इस वर्ष मेरा बैल भी मर गया और चोरी भी हो गई, तब अपन क्या कहेंगे? दाल में कुछ काला है? नहीं। कंगाली में आटा गीला है? हो सकता है। काला अक्षर भैंस बराबर, ये अनपढ़ को कहा जाता है। एक पंथ दो काज, ये भी नहीं है। तो आंसर कौन सा हो जाएगा दोस्तों? दूसरा। ठीक है, चलिए आगे चलते हैं। अज्ञेय शब्द के लिए वाक्यांश का चयन करिए। मतलब अज्ञेय का मतलब क्या होता है? जिसे देखा ना जा सके, जिसे सुना ना जा सके, जिसे जाना ना जा सके और जिसे गाया ना जा सके। नौवे का आंसर क्या होगा दोस्तों? जिसे जाना ही ना जा सके वही अज्ञेय होता है। आपने देखा होगा एक कवि भी हैं जिनके नाम के आगे अज्ञेय लिखा रहता है या अज्ञेय नाम से होता है। ठीक है, चलिए अब बनाते हैं दसवें नंबर पे। सुन कैवट के बैन, इसमें छंद हमको पता करना है। सुन कैवट के बैन प्रेम लपेटे अटपटे, बिहसे करुणा ऐन चितहि जानकी लखन तन। सुन केवट के बैन प्रेम लपेटे अटपटे, विहसे करुणा ऐन चितहि जानकी लखन तन। बताइए कौन सा आंसर होगा इसका? ये दरअसल सोरठा है। क्या है दोस्तों? सोरठा। अगर आप मात्राओं को देखेंगे तो ये सोरठा निकलेगा।
अपने से बड़ों के लिए पत्र लिखते समय उपसंहार होगा। आपका आज्ञाकारी, जब हम अपने से बड़ों के लिए लिख रहे हैं, आपका आज्ञाकारी, आपका स्नेह पात्र, आपका कृपाकांक्षी या उपर्युक्त सभी। जब हम अपने से बड़ों के लिए लिखेंगे तो ये तीनों चीज़ें ही उपर्युक्त हैं, कोई दिक्कत नहीं है, तो उपर्युक्त सभी इसका आंसर हो जाएगा। राजभाषा का सही अर्थ है, राजभाषा किसी राज्य की विशेष मातृभाषा, सर्वसाधारण की मातृभाषा, शुद्ध और साहित्यिक भाषा, सरकारी कार्यालयों में प्रयुक्त होने वाली भाषा। समझिए राजभाषा की बात चल रही है, किसकी बात चल रही है? राजभाषा की। तो कह रहे हैं कि ये इसका सही अर्थ क्या होगा? किसी राज्य की विशेष मातृभाषा, सर्वसाधारण की मातृभाषा, शुद्ध और साहित्यिक भाषा, सरकारी कार्यालय में प्रयुक्त होने वाली भाषा। क्या आंसर हो जाएगा दोस्तों? सरकारी कार्यालय में प्रयुक्त होने वाली भाषा। क्लियर? चलिए, निम्न में से पत्थर का पर्यायवाची नहीं है। असम, बिटप, पाषाण, उपल। असम, विटप, पाषाण, उपल पत्थर के पर्यायवाची नहीं है। पाहन, पाषाण, उत्पल, ये सब जो हैं वो पत्थर के पर्यायवाची हैं, पर इनमें से कौन सा नहीं है? तो बिटप जो है वह पत्थर का पर्यायवाची नहीं होता। क्लियर? चलिए, ससुराल का तत्सम शब्द क्या है? ससुराल का तत्सम शब्द क्या है? यानी यह तद्भव शब्द है। स्वसुराल, सासुरो, पीहर, इनमें से कोई नहीं। तो इसको तो आप लोग बता ही देंगे। स्वसुराल कौन सा होता है? स्वसुराल, स्वसुराल यही परिवर्तित होके ससुराल हो गया। अभ्युदय में कौन सी संधि है? आधा बा है, भा है आधा, या भी है। समझिए कौन सी संधि होगी बताइए। यण संधि। अभि प्लस उदय बराबर अभ्युदय। अभि, भी में ई आई, ई की जगह या आ गया और भा में थी ई, इसलिए भा आधा हो गया। और उदय चूंकि उ उस तरफ था तो या के नीचे उसने अपनी मात्रा लगा दी तो बन जाता है अभ्युदय। क्लियर? अभि प्लस उदय बराबर अभ्युदय, यण स्वर संधि। क्लियर? सोलवा, निम्न वाक्यांश को उचित क्रम में व्यवस्थित कर दीजिए। कर देंगे। बेकारी की समस्या बढ़ती जा रही है शिक्षित वर्ग की दिन प्रतिदिन। तो कैसे आएगा? दिन प्रतिदिन बेकारी की समस्या बढ़ती जा रही है शिक्षित वर्ग की। ये तो बिल्कुल एक बार में ही देखने से हो गया। तो क्या आंसर हो जाएगा दोस्तों इसका? इसका आंसर हो जाएगा पहला, ला या वारा। शिक्षित वर्ग की, शिक्षित वर्ग की बेकारी की समस्या दिन प्रतिदिन बढ़ती जा रही है, शिक्षित वर्ग की। क्लियर?
चलिए आगे चलते हैं। निम्न पंक्तियों में कौन सा अलंकार है? पिए के निकट जाके नहीं धाम चांदनी ताही, पिए के निकट जाके नहीं धाम चांदनी ताही। छेकानुप्रास, लाटानुप्रास, वृत्त्यानुप्रास, श्रुत्यानुप्रास। हम जानते हैं कि अनुप्रास अलंकार में शब्द जो हैं वो बार बार आते हैं या वर्णों की आवृत्ति बार बार हुआ करती है। तो ये तो तय है कि ये अनुप्रास अलंकार है, पर अनुप्रास में भी कौन सा है? छेकानुप्रास, लटानुप्रास, वृत्त्यानुप्रास या श्रुत्यानुप्रास, बताइए। तो इसमें लाटानुप्रास है। कौन सा है? लाटानुप्रास। चलिए निम्न में से अशुद्ध वाक्य को छांट दीजिए। वे हाथी पागल हैं, वह हाथी पागल हो गया, वह पागल हाथी हो गया। तो तीसरे तो वैसे ही गलत हो गया, वह हाथी है। अब बताइए कौन सा इसमें सही होगा? इसमें दोस्तों सही होगा वह पागल हाथी हो गया। निम्न में से अशुद्ध वाक्य बोल रहा है वो, ये याद रखिए। तो तीसरा ही इसमें अशुद्ध वाक्य है। कौन सा? तीसरा। मैं शुद्ध वाक्य देख रहा था लेकिन अशुद्ध वाक्य उन्होंने पूछा है, तो वह पागल हाथी हो गया, है ना, देखते ही समझ में आ रहा है। निम्न में से हंस शब्द का अनेकार्थी शब्द है जीवात्मा, जीव, जीत या जन। निम्न में से हंस शब्द का अनेकार्थी शब्द है जीवात्मा, जीत, जीव या जन। बताइए क्या आंसर होगा? जीवात्मा, जीवात्मा। क्लियर। श्रृंगार का शुद्ध वर्तनी विश्लेषण होगा, श्रृंगार का शुद्ध वर्तनी विश्लेषण होगा। कौन सा वाला होगा दोस्तों बताइए? सा आ जाता है शक्कर वाला, फिर रिर आ जाता है सा रिर, फिर डा आएगा श्रृंग, फिर गा आ जाता है आधा, फिर आ आएगा और रा आएगा और लास्ट में भी आ आ जाता है। तो ये सब चीज़ें किसमें हैं? तीसरे वाले में। तो सा प्लस रिर प्लस डा प्लस गा, ये डा और गा जो दोनों हैं वो आधे आधे होंगे क्योंकि आप देखेंगे तो नीचे हलंत लगा हुआ है। फिर आ आएगा, फिर रा आएगा आधा, फिर आ आएगा। अब आप सोच रहे होंगे कि सर ये तो लगा दिया, वहाँ पर कैसे लगाएंगे? वहाँ पर ऐसे लगाएंगे आप कि आप देखेंगे कि इनमें से कौन सा फिट नहीं हो सकता। ये तो मान लीजिए आप समझ गए कि ये आ रहा है, अब ये सब क्यों फिट नहीं हो रहे हैं? तो सा रिर, फिर आ गया गा, तो डा आ नहीं रहा तो ये होगा नहीं। अब इसमें देखिए सा है, रिर है, डा है और गा भी आ गया, लेकिन अंकी बिंदी नहीं आ रही क्योंकि अंकी बिंदी तो पहले ही आई हुई है, तो ये भी नहीं होगा। तीसरा वाला तो हो गया, मान लो चौथा क्यों नहीं होगा? तो सा है आधा, फिर रिर है, फिर डा है, फिर गा में नीचे हलंत है, फिर बड़ा आ है और रा के बाद उन्होंने बड़ा आ दे दिया। चूंकि रा में कोई भी मात्रा बड़े आ जैसी नहीं है, एक मात्रा है जो खुद रा को पूरा कर देती है। क्लियर।
चलिए 21 वाले पे आते हैं। अनुसार और अनुस्वार युग्म का सही अर्थ क्या होगा? अनुसार यानी किसी के अनुरूप और अनुस्वार स्वर का नासकीय रूप। तो पहला वाला तो सही दिख रहा है, दूसरे को चेक कर लेते हैं। स्वर का अनाशकीय रूप अनुरूप, स्वरूप स्वर का नासकीय रूप, स्वर का अनासकीय रूप या स्वरूप। तो क्या हो जाएगा इक्कीसवें का दोस्तों आंसर? इक्कीसवें का आंसर पहला ही है। क्या है दोस्तों इक्कीसवें का आंसर? पहला। क्लियर। चलिए, यथामति शब्द किस समास का उदाहरण है? तत्पुरुष समास, द्वंद्व समास, कर्मधारय समास, अव्ययीभाव समास। तो यथामति शब्द किस समास का उदाहरण है बताइए, इसका आंसर क्या होगा? यथा शब्द आ गया, अव्यय आ चुका है, तो नॉर्मल सी बात है अव्ययीभाव समास होगा। यथा, आवत, भर, ये सब अव्ययीभाव समास के ही उदाहरण होते हैं। क्लियर। चलिए अब अपन आते हैं तेईसवें नंबर वाले प्रश्न पर। निम्न वाक्यांशों में से संयुक्त वाक्य का चयन कीजिए। ना एक ठीक है ना दूसरा, दोनों में से कोई काम पूरा नहीं हुआ, दरवाजा बंद कर दो, उपर्युक्त में से कोई नहीं। तेईसवें का क्या आंसर हो जाएगा दोस्तों? तेईसवें का आंसर हो जाएगा ना एक ठीक है ना दूसरा, क्योंकि वो क्या पूछ रहा है? संयुक्त वाक्य, यही संयुक्त वाक्य है, यानी दो वाक्य हो जाते हैं। नील कमल का समास विग्रह होगा। नील कमल का समास विग्रह होगा। क्या होगा नील कमल का समास विग्रह? नीला है जो कमल, ये बचपन से ही पढ़ते आ रहे हैं तो देख लीजिए ऑप्शन में है नीला है कमल, नीला कमल, नीले रंग का कमल, नीला है जो कमल, ये है ना, चौथा इसका आंसर हो जाएगा। व्यवहार शब्द में एक उपसर्ग है, दो उपसर्ग हैं, तीन उपसर्ग हैं, कोई उपसर्ग नहीं है। वी प्लस आ, वी प्लस अव प्लस हार, व्यवहार। बताइए कितने उपसर्ग होंगे इसमें? दो उपसर्ग होंगे, वी और वी, अव और हार। क्लियर, कितने हो जाएंगे? दो उपसर्ग इसमें हो जाएंगे। व्यवहार, वी, अव और हार। क्लियर, अब हो गया और वी हो गया। चलिए अब अपन आ जाते हैं सेक्शन टू पे, अंग्रेजी वाले पे। The patients died cancer of by of from, बताइए। The patients died cancer of by of या फ्रॉम, ऑफ, ठीक है, कैंसर से मर गया। Some of some of the ministers of the cabinet are not agree dash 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 the head, to with from of, क्या हो जाएगा?
With, with the head. We are looking forward dash dash working together. To, with, into, of. क्या होगा? To working together, to working together. You should refrain dash dash smoking. Of, from, to, in. Smoking, of, from, to, in. क्या हो जाएगा इसका answer? From smoking, from smoking. Some robbers have broken dash dash the old man house. In, up, down, into. क्या आंसर हो जाएगा? Into the old man house, into the old man house. After they died he had nothing to live for, at, from, through. After they died he had nothing to live for, live for, at, from, through, through. Clear? I slept for many hours dash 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 the shade of tree. In, under, for, of. In. Police have to inquire dash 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 this matter. Into, under, to, in. Into. An editor is a stickler dash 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 accuracy. To, for, of, at. To. We all laughed dash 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 the affair. Over, about, for, an. Over. Direction है find the error of the given sentence. हमें एरर देखनी है कि एरर किस में है। यदि एरर नहीं होती है तो चौथा उसका आंसर हो जाएगा। The river has overflowed its bank during the rainy season. समझिए, the river has overflowed its bank during the rainy season या नो एरर बताइए। बी ओवरफ्लोड इट्स बैंक, ठीक। They have not submitted the fee so far, no error. Fee so far, fee so far. The boys does not support his friends at parents, no error. Does not support, ये गलत है, does not support. Do not put up until tomorrow what you can do today, no error, no error. The valley is now new for its luxuriant growth of vegetation या नो एरर।
New for its luxuriant, ये गलत है। चलिए अब आते हैं इकतालीसवें नंबर पर। Fill, fill the proper determiners in the given blanks. Bring dot bottle from dot fridge, the a, a the, a a या दादा। क्या क्या आएगा इसमें? ए और the. Clear? A bottle from the fridge, a bottle from the fridge. Clear? Dash dash poor should be helped by the ones who can do that. A, the, those, no article. The poor should, the poor should. He has spent dash money which I gave him. Little, a little, the little, a few. बताइए। The little. He has spent the little money which I gave him. He is new in the city as he has dash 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 friends. Few, a few, the few, the little. Few. Clear? Find the antonyms of the given word. इनके एंटोनिम्स देखने हैं। Magnify, Indus, increase, destroy, shrink. बताइए। Shrink. Demon, devil, angry, angle या rude. Demon, devil, angry, angle या रूड। एंगल। अब हमको सिनोनिम्स देखना है। Synonyms of scanty, profuse, scarce, sufficient या plenty. Scarce, scarce. Synonyms of disaster, disease, calamity, illness या problem. Calamity. In the following question some of the sentence have error and some of the sentence have error and some have none. Find out which part of a sentence has an error. Error यहाँ भी देखनी है। If there is no error, यदि नहीं है गलती, mark your answer as no error. नहीं है गलती तो आप नो एरर पर लगा दीजिए। चलिए, my youngest son have been playing indoor game since morning, no error. बताइए, Have been playing indoor games, have been playing indoor games, have been की यहाँ पर गलती है। The UN have withdraw its troops from the country, no error. बताइए, the UN have withdrawn, the UN have withdrawn. Clear. चलिए तो english वाला पार्ट हो गया है। चलिए अब अपन आ जाते हैं सामान्य विज्ञान वाले पार्ट पर। निम्न में से कौन सी तरंगें ध्रुवित की जा सकती हैं? वायु में ध्वनि तरंगें ध्रुवित किसको कर सकते हैं आप? कितनी बार अपन लोगों ने पढ़ा, दस क्लासें हैं, अगर आप प्लेलिस्ट में जाके चेक करेंगे तो डेढ़ सौ दो सौ से ज़्यादा प्रश्न हैं एक क्लासों में, उनको देख लेंगे तो विज्ञान का आपका लगभग में पूरा ही समाप्त हो जाएगा। पटवारी के जितने विद्यार्थी हैं या आगामी परीक्षा के जितने विद्यार्थी हैं वो लोग उनको देखना बिल्कुल भी ना भूलें। निम्न में से कौन सी तरंगें ध्रुवित की जा सकती हैं? वायु में ध्वनि तरंगें, एक धागे पर अनुदैर्ध्य तरंगें, एक धागे पर अनुप्रस्थ तरंगें या प्रकाश तरंगें। बताइए क्या इसका आंसर होगा? बहुत सरल आंसर है, प्रकाश तरंगें। ये बाकी तीन नहीं की जा सकती भाई, सिर्फ प्रकाश तरंगें ही हैं जो ध्रुवित की जा सकती हैं। क्लियर। प्रकाशीय फाइबर किस सिद्धांत पर कार्य करता है? अपवर्तन के, प्रकीर्णन के, व्यतिकरण के या पूर्ण आंतरिक परावर्तन के? पूर्ण आंतरिक परावर्तन के प्रकाशीय फाइबर। मानव रक्त का पीएच मान है 7.2, 7.8, 6.6, 7.4, तो 7.4। इसी परास पर यदि मानव होगा तो ही जीवित भी रह पाता है, अन्यथा जीवित नहीं रह पाता। मनुष्य के लाल रक्त कोशिका का जीवन चक्र कितनी अवधि का है? <clears throat> जो लाल रक्त कोशिका 120 दिन, 150 दिन, 180 या 190, बताइए। 120 दिन। <clears throat> निम्न में से कौन ऊतक का उदाहरण है? मस्तिष्क, रक्त, यकृत या पेट? निम्न में से कौन ऊतक का उदाहरण है? मस्तिष्क, रक्त, यकृत या पेट? तो रक्त दोस्तों, रक्त को ही तरल संयोजी ऊतक कहा जाता है। क्लियर। क्या कहा जाता है? तरल संयोजी ऊतक। मनुष्य के रक्त में उपस्थित शर्करा की मात्रा है सुक्रोज, ग्लूकोज, फ्रक्टोज या लैक्टोज। क्या है छप्पनवे का आंसर? ग्लूकोज। कहते नहीं है ग्लूकोज की मात्रा बढ़ गई है, तो रक्त में दरअसल शर्करा की मात्रा का बढ़ जाना या घट जाना ही ग्लूकोज है। इनमें से कौन शरीर को ऊर्जा प्रदान करेगा? ऊर्जा की बात चल रही है। विटामिन शरीर को तोड़ता जोड़ता है, कार्बोहाइड्रेट करता है क्या? पानी खाने को अधिकतम पचाने का काम है, और प्रोटीन, विटामिन, प्रोटीन और कार्बोहाइड्रेट। बताइए कौन शरीर को ऊर्जा प्रदान करता है? तो कार्बोहाइड्रेट। क्लियर। कौन सा विटामिन रक्त का थक्का बनाने में सहायक है? Vitamin B, vitamin C, vitamin K या विटामिन ई? तो कौन सा है दोस्तों?
सी, यानी विटामिन के, जिसको हम फिल्लोक्विनोन भी कहते हैं। एंजाइम मूल रूप से हैं, कार्बोहाइड्रेट्स हैं, लिपिड्स हैं, प्रोटीन हैं, अमीनो अम्ल हैं। एंजाइम मूल रूप से हैं, कार्बोहाइड्रेट हैं, लिपिड्स हैं, प्रोटीन हैं या अमीनो अम्ल हैं। तो क्या है दोस्तों बताइए? प्रोटीन है। क्या है? प्रोटीन। वनस्पति तेल को ठोस वसा या घी में बदला जाता है हाइड्रोलिसिस, अगार को जोड़ने से, वायु द्वारा ऑक्सीकरण एवं उत्प्रेरक के द्वारा, हाइड्रोजनीकरण के द्वारा। बताइए, हाइड्रोजनीकरण के द्वारा। क्लियर। विटामिन के के संदर्भ में निम्न कथनों पर विचार कीजिए। विटामिन के रक्त का थक्का बनाने की प्रक्रिया में प्रत्यक्षतः भाग लेता है। विटामिन के हमारी आंतों में भी बनता है। इसकी कमी से हाइड्रोफोबिया नामक रोग होता है। यह रक्त का थक्का बनाने वाले प्रोटीन के निर्माण में सहायक है। तो बताइए क्या इसका आंसर सही होगा? अभी अपन ने ऊपर भी पढ़ा है। यह रक्त का थक्का बनाने काम आता है, यह रक्त का थक्का बनाने वाले प्रोटीन के निर्माण में सहायक है। क्लियर। चलिए, इनमें से कौन सा वसा का कार्य नहीं है? उसमें उस वाले ऑप्शन में दोस्तों पहला और लास्ट वाला तीनों ही थे। इनमें से कौन सा वसा का कार्य नहीं है? त्वचा से शरीर के शरीर ताप के क्षय को रोकना, शरीर को ऊर्जा प्रदान करना, सभी विटामिनों का अवशोषण कराना, शरीर के आंतरिक अंगों की चोटों से रक्षा करना। इनमें से कौन सा वसा का कार्य नहीं है? किसका? वसा का। सभी विटामिनों का अवशोषण करना, ये वसा का काम नहीं है, बाकी तीनों वसा के काम हैं। हमारे शरीर में अम्लीयता और क्षारकता के बीच संतुलन बनाए रखने वाला तत्व है फास्फोरस, सोडियम, कैल्शियम या आयरन। हमारे शरीर में अम्लीयता और क्षारकता के बीच संतुलन बनाए रखने वाला तत्व है फास्फोरस, सोडियम, कैल्शियम या आयरन। बताइए। फास्फोरस। मानव शरीर में किस तत्व का प्रतिशत सबसे अधिक होता है? नाइट्रोजन, हाइड्रोजन, कार्बन, ऑक्सीजन। ये तो आप लोग तुरंत बता देंगे दोस्तों, किसका होता है सर्वाधिक? तो ऑक्सीजन का। किसका? ऑक्सीजन का। सूची फर्स्ट को सूची सेकंड से मिलान कीजिए। आयरन, कैल्शियम, सोडियम, फ्लोरीन। देखते हैं आयरन क्या है? हड्डियों के लिए आवश्यक है, दांतों के लिए आवश्यक है, रक्त का घटक है, तंत्रिका तंत्र के लिए। तो आयरन तो रक्त से संबंधित है। कैल्शियम हड्डियों के लिए आवश्यक है। सोडियम किसके लिए आवश्यक होगा दोस्तों बताइए। अब सोडियम और फ्लोरीन में कंफ्यूजन में आएंगे, तो चलिए देखते हैं इसका आंसर क्या है। पैंसठवें का जो आंसर है दोस्तों वो है अपना, देखिए आयरन पहला हो गया रक्त का घटक, यहां से अपन मिलाने का प्रयास करते हैं, ये ये हो गया पहला, क्लियर।
कैल्शियम का क्या है? हड्डियों के लिए, ये दूसरा हो गया। अब इन दो में से यदि आपको एक के बारे में मालूम है तो दोनों सही हो जाएंगे। तो सी जो सोडियम है दोस्तों वो क्या करता है? सोडियम दरअसल तंत्रिका तंत्र के लिए आवश्यक होता है। क्लियर। और फ्लोरीन जो है वह दांतों के लिए आवश्यक है। तो इसके अनुसार जो आंसर है वह कौन सा हो जाएगा? चौथा। क्लियर। चलिए, इनमें से कौन सा खनिज तत्व तो रक्त स्कंदन में भाग लेता है? रक्त के स्कंदन में विटामिन के, आयरन, कैल्शियम या जिंक। रक्त के स्कंदन में भाग लेगा। कौन लेगा रक्त के स्कंदन में भाग? बताइए। कैल्शियम। कैल्शियम। इंसुलिन में कौन सा तत्व पाया जाता है? कैल्शियम, कोबाल्ट, आयरन या जिंक। इंसुलिन में कौन सा तत्व पाया जाता है बताइए? जिंक। जिंक पाया जाता है इंसुलिन में, है ना। निम्न में से कौन सा ब्रायोफाइटा के लिए असत्य है? गैमेटोफाइट की प्रमुख अवस्था, एक बीजी मुख्य पादप शरीर, एक बीजी बीजाणु, पुष्प की अनुपस्थिति। ब्रायोफाइटा के लिए असत्य है, मतलब ब्रायोफाइटा के लिए ये चीज नहीं है। क्या नहीं होता ब्रायोफाइटा में बताइए? पुष्प की अनुपस्थिति, पुष्प होते हैं। क्लियर। निम्न में से सबसे छोटी जीवित कोशिका कौन सी है? सबसे छोटी बात आ गई दोस्तों, जीवाणु, माइकोप्लाज्मा, विषाणु, खमीर। बताइए। माइकोप्लाज्मा। क्लियर। अफीम के किस भाग से मार्फिन प्राप्त होती है? ये मार्फिन की जगह मार्फिन है दोस्तों। पत्ती, तना, छाल या फल आवरण। अफीम के किस भाग से मार्फिन प्राप्त होता है बताइए? फल आवरण, ये इस तरीके से फल होता है दोस्तों, उसका फल में हल्का सा कट लगा देते हैं तो उसमें से एक दूध के समान सफ़ेद सफ़ेद पदार्थ निकलता है, वही होती है मार्फिन। विषाणु में पाया जाता है प्रोटीन और लिपिड, न्यूक्लिक एसिड और प्रोटीन, लिपिड और कार्बोहाइड्रेट, कार्बोहाइड्रेट और न्यूक्लिक अम्ल विषाणु में पाया जाता है। न्यूक्लिक एसिड और प्रोटीन। सबसे बड़ा अकशेरुकी प्राणी कौन सा है? स्पंज अकशेरुकी यानी कि जिसमें कशेरुक नहीं है, रीढ़ की हड्डी। स्पंज, मालस्का, आर्थ्रोपोडा, इकाइनोडर्मेटा सबसे बड़ा अकशेरुकी प्राणी। मलास्का जो होते हैं वो सबसे बड़े अकशेरुकी प्राणी हैं। निम्न में से कौन विषैला सर्प नहीं है? कोबस, ड्रायोफिस, एल्पस या पाइथन? बताइए। पाइथन ये विषैला सर्प नहीं है, ये सबसे बड़ा सर्प है दोस्तों, याद रखिएगा, ये विषैला नहीं है, ये सबसे बड़ा सर्प है। पांच जगत वर्गीकरण सिद्धांत किसने दिया है? R H Whittaker, John Ray, Carolus Linnaeus या एच एफ कॉपलैंड ने? बताइए।
आर एच विटेकर ने। किसने? आर एच विटेकर ने। मकड़ी किस संघ से संबंध रखती है? मलास्का, एनालिडा, निडेरिया, अर्थोपोडा। मकड़ी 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 बताइए। अर्थोपोडा। बिच्छू वगैरह भी अर्थोपोडा से ही संबंधित होते हैं दोस्तों, है ना। चलिए आगे चलते हैं। अब सामान्य गणित का है जो आपको सर करवाएंगे, सामान्य गणित, सामान्य रीजनिंग या रीजनिंग कह सकते हैं उसके लिए। और इसके बाद जो अंग्रेजी है, अंग्रेजी में मैं आपको डायरेक्ट बताता जाता हूँ, उसका भी एनालिसिस सर आपको अलग से करवा देंगे। क्लियर है? चलिए चलिए यहाँ से आते हैं। एम एस वर्ड एक सॉफ्टवेयर है। एम एस वर्ड एक सॉफ्टवेयर है। एम एस वर्ड एक सॉफ्टवेयर है, एप्लीकेशन। कितना सरल है, है ना। एम एस वर्ड में चुने हुए टेक्स्ट पिक्चर को पेस्ट करने के शॉर्टकट की क्या है? Control X, control C, control plus V, control plus Z. M S Word में चुने हुए टेक्स्ट पिक्चर को पेस्ट करने की शॉर्टकट की क्या है? कंट्रोल we. बिल्कुल नॉर्मल से प्रश्न है दोस्तों। निम्नलिखित में से किस एक्शन के लिए प्रिंट प्रीव्यू उपयोगी है? डॉक्यूमेंट को कलर करने के लिए, डॉक्यूमेंट को सेव करने के लिए, डॉक्यूमेंट को डिलीट करने के लिए, डॉक्यूमेंट को कॉपी करने के लिए। किस एक्शन के लिए प्रिंट प्रीव्यू जरूरी है? कल भी अपन ने इस पर चर्चा की थी, बताइए। डॉक्यूमेंट को कॉपी करने के लिए। एक्सेल में खालिस्तान सक्रिय कक्ष की सामग्री में प्रदर्शित करता है। Footer bar, formula bar, task bar या मेनू बार। Formula bar. खालिस्तान एक्सेल विंडो के नीचे आता है। Worksheet tabs, name box, formula bar या टाइटल बार। Worksheet tabs. प्रसिद्ध व्यावसायिक डीबीएमएस है। Microsoft SOL server, Microsoft Access, MySQL या ओरेकल। बताइए क्या है?
ओराकेल। निम्नलिखित में से एक वायरस का एक लक्षण नहीं है। मौजूद प्रोग्राम फाइलों और आइकॉन का गायब होना, सीडी रोम का कार्य न करना, वेब ब्राउजर एक असामान्य होम पेज पर खुलना, अजीब मैसेज या इमेज का स्क्रीन पर प्रदर्शित होना। बताइए जो एक वायरस का लक्षण नहीं है। सीडी रोम का कार्य न करना। कोबोल व्यापक रूप से खालिस्तान एप्लीकेशन में प्रयोग किया जाता है। व्यावसायिक, वैज्ञानिक, अंतरिक्ष, गणितीय। बताइए व्यावसायिक कोबोल किसके लिए होती है? व्यावसायिक। C, C plus plus, Java, basic और कोबोल खालिस्तान लैंग्वेज के उदाहरण हैं। ये लो लैंग्वेज हैं, हाई लेवल प्रोग्रामिंग है, सिस्टम प्रोग्रामिंग है या कंप्यूटर? बताइए। ये सभी हाई लेवल लैंग्वेज हैं। आप लोग आंसर नहीं दे रहे हैं दोस्तों। फोरट्रॉन किस वर्ष में पेश किया गया था? 1945, 1949, 1950, उन्नीस सौ सत्तावन। उन्नीस सौ सत्तावन। निम्नलिखित में से कौन सा अनुवादक निष्पादन में धीमी है? इंटरप्रेटर, कंपाइलर, असेंबलर, उपर्युक्त सभी। इंटरप्रेटर। खालिस्तान व्यक्तियों के द्वारा उनकी पहचान की हेराफेरी करके आपसे गोपनीय जानकारी प्राप्त करने के लिए उपयोग किया जाता है। Phishing trips, computer virus, spyware scams या फिशिंग स्कैम्स। बताइए। Phishing scams, phishing scams. M C, M C A fee, M C A fee का एक उदाहरण है। वायरस है, एंटीवायरस है, वर्ड प्रोसेसिंग सॉफ्टवेयर है, इनमें से कोई नहीं। यह एक एम टी एंटीवायरस है। कहो तो मैं इसी सिस्टम में आपको यहाँ पर दिखा सकता हूँ, है ना, तो आप लोग खैर जानते भी होंगे। स्टोरेज डिवाइस में मुख्य फोल्डर को क्या कहते हैं? प्लेटफॉर्म, इंटरफेस, रूट डायरेक्टरी या home page? Root directory. Visual Fox Pro क्या है? R D M B S, D B M S, programming language या उपर्युक्त सभी। Programming language, Visual Fox Pro क्या है? Programming language. अब अपन सेक्शन बी पे आते हैं। इसमें क्या क्या आएगा दोस्तों? एक तो अपना सामान्य ज्ञान होगा और सामान्य प्रबंधन। तो चलिए दोस्तों इसको चालू करते हैं।
जिन लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है दोस्तों वो लोग कर लें, फ़ायदे होंगे उनके लिए दो। पहला देखिए, क्लासें जो अब महत्वपूर्ण है वो आपके पास में आ रही हैं, फालतू की कोई क्लासें नहीं है। महत्वपूर्ण बिल्कुल एकदम देखिए, दिमाग में उतारिए और दिमाग से आपके जाना नहीं चाहिए, है ना। और दूसरा महत्वपूर्ण है कि पंद्रह तारीख से जैसे ही पेपर इसके चालू होंगे तो हम लोग उसका रिव्यू करवाएंगे कि कौन से प्रश्न आ रहे हैं और किस टाइप के प्रश्न आपको करने चाहिए। चलिए चालू करें। सेक्शन बी सामान्य ज्ञान अभिरुचि। आप लोग देखते होंगे कि पढ़ाने की जो पहले गति थी वो कम थी, धीरे धीरे पढ़ाया करते थे, अब गति को बढ़ा दिया है। वो गति बढ़ाने का कारण दोस्तों यही है कि आप लोगों के पास कम समय में ज़्यादा से ज़्यादा मैटर पहुंच सके। अभी समझने का नहीं, बस करे चलने का काम है। आप करते चलिए, बस आपके दिमाग में ये होना चाहिए बस, ताकि आप वहाँ पर आंसर को सही लगा सकें। चलिए, जो समझने का काम था वो बहुत पहले था, आज से अगर आप देखेंगे डेढ़ दो महीने पहले तो काफ़ी अच्छे से समझा है, समझाया है। प्रबंधन को तो पूरा खोल के रख दिया, विज्ञान के एक एक क्वेश्चनों पे डिस्कशन किया, संधि समास hindi में एक एक टॉपिक पर बहुत अच्छे से चर्चा की है अपन ने, है ना। जिन लोगों के पेपर दोस्तों मार्च के लास्ट में है, अप्रैल अप्रैल के आसपास में है, तो वो लोग उन क्लासों को आराम से देखिए और करिए, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन जिनके पेपर अब पास में आ गए हैं तो जितना आपको मैटर है, जितना आप याद कर सकते हैं उतना याद करके वहाँ पर एग्जाम हॉल में पहुँचिए। चलिए एक सौ इक्यावन में सूची फर्स्ट को सूची सेकंड से सुमेलित कर दीजिए तथा सूचियों के नीचे दिए गए कूट का प्रयोग करते हुए सही उत्तर का चयन करिए। पन्ना राष्ट्रीय उद्यान, संजय गांधी राष्ट्रीय उद्यान, पेंच राष्ट्रीय उद्यान, कान्हा किसली राष्ट्रीय उद्यान। देखना है कि कहाँ कहाँ पर है। तो भैया देखते हैं, पहला ही पन्ना राष्ट्रीय उद्यान जो है यह कहाँ पर है। कौन सा? पन्ना राष्ट्रीय उद्यान, बताइए कहाँ पर है। पन्ना राष्ट्रीय उद्यान पन्ना छतरपुर में है भाई। तो एक तो अपन ने ये कर लिया क्लियर, ये यहाँ पर है, ये ये ठीक है। संजय गांधी राष्ट्रीय उद्यान ये कहाँ पर है? संजय गांधी राष्ट्रीय उद्यान सीधी में है। चलिए ये भी हो गया। पेंच राष्ट्रीय उद्यान कहाँ पर है? सिवनी छिंदवाड़ा में है। और कान्हा किसली राष्ट्रीय उद्यान जो बचा तो मंडला में है। तो आंसर कौन सा हो जाएगा दोस्तों? पहला का बी ए, हाँ ये पहले वाला इसका आंसर हो गया क्लियर। पन्ना राष्ट्रीय उद्यान कहाँ है? पन्ना राष्ट्रीय उद्यान जो है पन्ना छतरपुर। संजय गांधी राष्ट्रीय उद्यान सीधी सिंगरौली, पेंच राष्ट्रीय उद्यान सिवनी छिंदवाड़ा और कान्हा किसली राष्ट्रीय उद्यान मंडला बालाघाट। क्लियर। मध्य प्रदेश में उत्कृष्ट सागौन वृक्षों का जंगल कहाँ पाया जाता है? बताइए, ये तो बिना ऑप्शन के ही आप लोगों को बता देना चाहिए। संजय अभ्यारण्य, सतपुड़ा अभ्यारण्य, कान्हा अभ्यारण्य, रातापानी अभ्यारण्य। रातापानी अभ्यारण्य यही है। Madhya Pradesh minor forest producer federation, Madhya Pradesh लघु वन उत्पादन संघ के द्वारा विपणन के उत्पाद के ब्रांड का नाम क्या है? अरण्या आयुर्वेदिक्स, चंपा हर्बल्स, विंध्य हर्बल्स या नर्मदा आयुर्वेदिक्स? बताइए।
प्रश्न इंपॉर्टेंट है दोस्तों। विंध्य हर्बल्स के नाम से हैं विंध्य, आप शायद कंफ्यूज हो जाएं, अरण्या चंपा में तो नहीं होंगे, नर्मदा में हो सकते हैं, लेकिन विंध्य हर्बल्स है, याद रखिएगा, ठीक है। मध्य प्रदेश राज्य वन विकास निगम की स्थापना कब की गई थी? 24 जुलाई 1976, 24 जुलाई 1975, 24 जून 1976 या 24 जून 1975? क्या है इसका आंसर? 24 जुलाई 1975। सूची फर्स्ट को सूची सेकंड से सुमेलित कीजिए तथा सूचियों को नीचे दिए गए कूट का प्रयोग करते हुए सही उत्तर का चयन करिए। वन संस्थान और जिला, उष्णकटिबंधीय वन अनुसंधान केंद्र, राजीव गांधी वानिकी प्रशिक्षण संस्थान and human resource development, Indian institute of forest management, कहाँ पर क्या है? तो चलिए देखते हैं। उष्णकटिबंधीय वन अनुसंधान केंद्र ये कहाँ पर है दोस्तों? उष्णकटिबंधीय वन अनुसंधान केंद्र, प्रश्न नंबर है अपना 155। उष्णकटिबंधीय वन अनुसंधान केंद्र है दोस्तों जबलपुर में। क्लियर। राजीव गांधी वानिकी प्रशिक्षण संस्थान ये कहाँ पर है? ये है अपना सिवनी में। एंड ह्यूमन रिसोर्स डेवलपमेंट ये कहाँ पर है? ये छिंदवाड़ा में है दोस्तों। और Indian institute of forest management अपना कहाँ है? तो भोपाल में स्थित है। क्लियर। तो इसके अनुसार आंसर कौन सा हो जाएगा? पहला कौन सा है? पहले का बी है, दूसरे का सी है, तीसरे का डी, तो ये दूसरा वाला इसका आंसर हो जाएगा। मध्य प्रदेश में दीनदयाल सेवा कब प्रारंभ की गई? 24 अक्टूबर 2016, 20 अक्टूबर 2016, 28 नवंबर 2016 या 20 सितंबर 2016। तो कब की गई दोस्तों? 20 अक्टूबर 2016। 20 अक्टूबर 2016। मध्य प्रदेश में कोयले की प्राप्ति किस प्रकार की चट्टान से होती है? टर्शियारी चट्टानें, धारवाड़ चट्टानें, कुड़प्पा चट्टानें या गोंडवाना चट्टानें? बताइए। गोंडवाना चट्टानों से। जो कोयला है वो कहाँ से मिलेगा? गोंडवाना की चट्टानों से। मध्य प्रदेश के बालाघाट जिले में मलाजखंड कॉपर प्रोजेक्ट की स्थापना किस वर्ष की गई? इंपॉर्टेंट है, आता है दोस्तों। 1982, 1969, 1973 या 1960, 1996। तो 1982 में। कब की गई? 1982 में। क्लियर।
चलिए सूची फर्स्ट को सूची सेकंड से फिर से सुमेलित करना है, देखना है कि कौन कौन सी विद्युत परियोजनाएं कहाँ कहाँ स्थान पर हैं। तो चलिए देखते हैं अपन। सबसे पहले ही आता है पेंच ताप विद्युत केंद्र, फिर है विंध्याचल ताप विद्युत केंद्र, फिर है सतपुड़ा ताप विद्युत केंद्र, फिर है अमरकंटक ताप विद्युत केंद्र। अब ये कहाँ कहाँ पर है अपन को देखना है। क्लियर। पेंच ताप विद्युत केंद्र ये दरअसल दोस्तों छिंदवाड़ा में है। क्लियर। विंध्याचल ताप विद्युत केंद्र की यदि हम बात करेंगे तो ये कहाँ पर है? ये है बैढ़न में। कहाँ है? बैढ़न में। सतपुड़ा ताप विद्युत केंद्र की यदि हम बात करेंगे दोस्तों तो ये कहाँ पर है? ये है पाथर खेड़ा में। कहाँ है? पाथर खेड़ा में। और अमरकंटक जो है वह है अनूपपुर में। क्लियर। पेंच ताप विद्युत केंद्र हो गया कहाँ? छिंदवाड़ा में। विंध्याचल ताप विद्युत केंद्र कहाँ पर है? बैढ़न में। सतपुड़ा ताप विद्युत केंद्र कहाँ है? पाथरखेड़ा में। और अमरकंटक ताप विद्युत केंद्र कहाँ है? तो अनूपपुर में। क्लियर। चलिए, तो इसके अनुसार आंसर कौन सा हो जाएगा दोस्तों? दूसरा। मध्य प्रदेश में Bharat heavy electro electrical limited भेल कहाँ स्थित है? इंदौर, ग्वालियर, भोपाल या उज्जैन? बताइए कहाँ पर स्थित है? मध्य प्रदेश में भारत हैवी इलेक्ट्रिकल्स लिमिटेड कहाँ स्थित है? ये भोपाल में स्थित है दोस्तों, है ना। कहाँ स्थित है? भोपाल में। गीता का फारसी में अनुवाद किसने करवाया? शाहजहां ने, अकबर ने, मुराद ने, दारा शिकोह ने। गीता का फारसी में अनुवाद किसने करवाया था? बताइए। दारा शिकोह ने। किसने? दारा शिकोह ने। इसको सर ए अकबर भी कहा जाता था। दारा शिकोह की हत्या किसने कर दी थी दोस्तों? औरंगजेब ने, है ना। मध्य प्रदेश में सर्वप्रथम उद्योग संवर्धन नीति कब लागू की गई? 2001, 2003, 2004 या 2002? बताइए। 2004 में। कब? 2004 में। मध्य प्रदेश में नोट यानी मुद्रा छापने का कारखाना कहाँ स्थित है? भोपाल, देवास, इंदौर या होशंगाबाद? देवास में। क्लियर। मैं इसलिए थोड़ा रुक जाता हूं दोस्तों कि इसका आंसर तो आप लोग दे ही दें, एकदम सरल प्रश्न है। बोधिसत्व पद्म पाणी का चित्र किन गुफाओं की विशेषता है? पांडव की गुफाएं, मारा की गुफाएं, बाघ की गुफाएं या भेड़ाघाट की गुफाएं? बताइए। बाघ की गुफाएं। यही जो अजंता की गुफाएं हैं वो बाघ की गुफाओं से बहुत ज़्यादा सिमिलर हैं, एक जैसी ही देखने को मिलती हैं। यानी जैसी बुद्ध की प्रतिमाएं या बुद्ध की जो मुख्य आकृतियां वहां हैं वैसी ही बाघ की गुफाओं में भी हैं। निम्न में से किस लोक गायन में अखाड़े होते हैं? लोक गायन में अखाड़े नाथपंथी गायन, संत सिंगाजी भजन, कलगी तुर्रा या गरबा गरबी? बताइए।
कलगी तुर्रा। कृष्णदेव राय किसके समकालीन थे? शेरशाह के, हुमायूं के, बाबर के या अकबर के? कृष्णदेव राय किसके समकालीन थे? किसने कृष्णदेव राय की बहुत ही ज्यादा तारीफ की है दोस्तों, बताइए। बाबर की। बाबर बोलता है ना कि भारत में यदि कोई दक्षिण भारत तरफ कोई है महान इंसान तो वो है कृष्णदेव राय। क्लियर। चार मीनार का निर्माण किसके द्वारा किया गया था? हुमायूं, मोहम्मद कुली कुतुब शाह, अशोक या नरसिम्हा? चार मीनार का निर्माण किसके द्वारा करवाया गया था? चार मीनार मोहम्मद कुली कुतुब शाह के द्वारा। क्लियर। सती प्रथा की भर्त्सना करने वाला मुगल सम्राट कौन है? बाबर, हुमायूं, अकबर या जहांगीर? बताइए। अकबर। अकबर ने उसको हटाने का भी थोड़ा बहुत प्रयास किया है, लेकिन ज़्यादा प्रयास नहीं किया, क्योंकि सती प्रथा दोस्तों भारत में एक ऐसी प्रथा थी कि जिसका विरोध करने का मतलब था कि पूरे समाज का विरोध करना। दूर से देखने में तो हम जान रहे हैं कि हाँ भाई ये गलत प्रथा है, तो इसका लोग विरोध क्यों करते थे? वो दरअसल इसको अपने धर्म से जोड़कर देखते थे, इसलिए इसका विरोध बहुत पहले से होता हुआ नहीं आ रहा था, लेकिन अकबर ने इसका विरोध करने का प्रयत्न किया है। ठीक है। रामचरितमानस के लेखक बाकी और लोगों ने ज़्यादा हिंदू धर्म में खलबली नहीं की, जैसे कि जहांगीर, हुमायूं, बाबर। बाबर तो बहुत कम समय तक ही रुका। हुमायूं जहांगीर की बात कर लें तो उन्होंने लोगों ने इसलिए इस पर इंटरेस्ट नहीं लिया कि वो कहते हैं कि ये हिंदू हैं, आपस में ही लड़ते रहेंगे, आपस में ही इनको करने दो। अकबर चूंकि एक धर्म सहिष्णु व्यक्ति था, सभी धर्मों को साथ में लेकर चलने वाला था, इसलिए अकबर को ऐसा कहा जाता है कि सती प्रथा की भर्त्सना इन्होंने की है। रामचरितमानस के लेखक तुलसीदास किस शासक के समकालीन है? तो चंद्रगुप्त मौर्य के, नवाब वाजिद अली शाह के, हर्ष के या अकबर के? दोस्तों अकबर के समकालीन है। क्लियर। और नवाब वाजिद अली शाह तो काफी बाद में आए हैं, ये नवाब वाजिद अली शाह अंग्रेजों के समय के आ गए थे। ठीक है। अकबर ने किसे मियाँ की उपाधि दी है? राजा टोडरमल को, मानसिंह प्रथम को, बीरबल को या तानसेन को? तो किसको दी है दोस्तों? तानसेन को। मियाँ की टोड़ी मियाँ का मल्हार, याद रखिएगा, मियाँ की टोड़ी मियाँ का मल्हार, मल्हार, ये दोनों ही शब्द किसके लिए हैं? तानसेन के लिए हैं। किसने बोले हैं? अकबर ने बोले हैं। ठीक, चलिए आगे चलते हैं। उज्जैन शहर के बाद मध्य प्रदेश के किन दो शहरों में 5G सेवा को लॉन्च कर दिया गया है? उज्जैन शहर के बाद भोपाल, इंदौर, जबलपुर और ग्वालियर, रीवा और सागर, देवास और छिंदवाड़ा। भोपाल और इंदौर में, भोपाल में भी हो गई है और इंदौर में भी हो गई है। मध्य प्रदेश का कौन सा एयरपोर्ट अपने यात्रियों को अच्छी सुविधा देने वाला देश का दूसरा एयरपोर्ट बन गया है?
राजा भोज एयरपोर्ट। कौन सा? राजा भोज एयरपोर्ट। मध्य प्रदेश सरकार के द्वारा लॉन्च किए गए खेलो इंडिया यूथ गेम 2022 के लोगो निम्न में से किसे शामिल किया गया है? ग्वालियर का किला और ओरछा का किला, खजुराहो मंदिर और महाकाल मंदिर, सांची का स्तूप और चीता, उपर्युक्त सभी को। फिर से प्रश्न को पढ़ लेते हैं एक बार। मध्य प्रदेश सरकार के द्वारा लॉन्च किए गए खेलो इंडिया यूथ गेम 2022 के लोगों में, लोगो होता है ना दोस्तों, अभी प्रबंधन में लोगों को कितना पढ़ा है अपन ने, ऐसे मत भूलिए। लोगो निम्न में से किसे शामिल किया गया है? ग्वालियर का किला और ओरछा का किला, खजुराहो मंदिर और महाकाल मंदिर, सांची का स्तूप और चीता, या उपर्युक्त सभी को। तो बताइए दोस्तों क्या होगा? उपर्युक्त सभी को। क्लियर। हाल ही में इजराइल के प्रधानमंत्री बने हैं Benjamin Netanyahu, Anthony Albanese, Sheikh Hasina, Sitiveni Rabuka. बताइए। Benjamin Netanyahu. क्लियर। अभी आप बोलता रहा हूं आपसे, आप करंट की पूरी क्लासें देख लीजिए, जाने से पहले, पेपर देने से पहले एक बार करंट की क्लास देख लीजिए पूरी। वो पूरी क्लासें इकट्ठी हैं, ढाई ढाई घंटे के आसपास की क्लासें हैं, आपके उसमें से तीन से चार प्रश्न निकल आएंगे, है ना। किस राज्य की विधानसभा में लोकायुक्त विधेयक पारित किया गया? उत्तर प्रदेश, कर्नाटक, महाराष्ट्र या गुजरात? बताइए। तो महाराष्ट्र। कहाँ किया गया है? महाराष्ट्र। लोकायुक्त विधेयक पारित किया गया। चलिए दोस्तों अब अपन अंतिम पे आते हैं, प्रबंधन। प्रबंधन को अच्छे से करते हैं, है ना। चलिए, प्रबंध है सलाहकारी कार्य, निर्धारात्मक कार्य, कार्यात्मक कार्य, इनमें से कोई नहीं। प्रबंध है सलाहकारी कार्य, निर्धारात्मक कार्य, कार्यात्मक कार्य, इनमें से कोई नहीं। तो क्या है दोस्तों बताइए? इसको तो नहीं भूलना चाहिए, कार्यात्मक कार्य है। टेलर की प्रसिद्ध पुस्तक वैज्ञानिक प्रबंध के सिद्धांत सन खालिस्तान में प्रकाशित हुए। कब हुए? 1903, 1910, 1911, 1921। टेलर की बात चल रही है, जो टेलर की पुस्तक है वैज्ञानिक प्रबंध के सिद्धांत कब हुए बताइए? 1911 में। प्रबंध की प्रतिष्ठित विचारधारा का समय क्या रहा? ये दोस्तों प्रश्न पहली वाली टेस्ट सीरीज में भी आया था, आप लोगों ने देखा होगा, तो अब तो आप लोग गलती नहीं करेंगे। कौन सा होगा? 1900 से 1930। ऑप्शन बता दूं, 1850 से 1900, 1900 से 1930, 1931 से 1950, 1951 से 1980। तो क्या है? 1900 से 1930। उद्देश्य के द्वारा प्रबंध का विचार दिया गया पीटर एफ ड्रकर के द्वारा, ओ डोनेल के द्वारा, कीथ डेविस के द्वारा या फोलेट के द्वारा? बताइए। पीटर एफ डकर के द्वारा। किसके? पीटर एफ डकर के द्वारा। अनौपचारिक संगठन उतना ही महत्वपूर्ण है जितना कि औपचारिक संगठन, जिसका मुख्य कारण है कि यह अलग-अलग उद्देश्यों एवं मानकों को पूरा करता है, मनोबल का निर्माण करता है, निर्णयन से निकट संबंधित है, परिवर्तन का प्रतिरोध करता है। क्या आंसर हो जाएगा दोस्तों इसका?
मनोबल का निर्माण करता है। देखिए, अनौपचारिक संगठन उतना ही महत्वपूर्ण है जितना कि औपचारिक संगठन, जिसका मुख्य कारण क्या है? अलग अलग उद्देश्य मानकों को पूरा करेगा? नहीं। मनोबल का निर्माण करता है, निर्णयन से निकट संबंधी परिवर्तन का प्रतिरोध करता है, तो यह मनोबल का निर्माण करता है। संगठन रीढ़ है इनका प्रशासन, नियंत्रण, प्रबंध या विपणन। संगठन रीढ़ है इनका, किसका है संगठन रीढ़? प्रशासन का है, प्रबंध का है, नियंत्रण का है, विपणन का है। कितनी बार अपन लोग पढ़े हैं दोस्तों, प्रबंध का है भाई, ठीक है। नियंत्रण का अर्थ है प्रशासकीय कार्य अध्ययन, परिव्यय नियंत्रण, नीति निर्धारण, उपर्युक्त सभी। क्या हो जाएगा दोस्तों इसका आंसर? परिव्यय नियंत्रण। किसी भी देश के विकास में सबसे अधिक आवश्यकता है आर्थिक संसाधन की, भौतिक संसाधन की, कुशल प्रबंध की, इनमें से कोई नहीं। कुशल प्रबंध की, किसकी? कुशल प्रबंध की। नीति निर्धारण किसकी कार्यविधि का महत्वपूर्ण भाग है? संगठन का, अभिप्रेरण का, समन्वय का, नियोजन का। बताइए, नीति निर्धारण किसकी कार्यविधि का महत्वपूर्ण भाग है? संगठन का होगा क्या, अभिप्रेरण का होगा, समन्वय का होगा या नियोजन का होगा? बताइए। नियोजन का। निम्नांकित में से कौन सा निर्णयन प्रक्रिया का अंश नहीं है? समस्या की पहचान, समस्या का विश्लेषण, उद्देश्य तथा अपेक्षित संसाधनों का निर्धारण, वैकल्पिक संसाधनों का विकास। निम्नांकित में से कौन निर्णयन प्रक्रिया का अंश नहीं है? किसकी? निर्णयन प्रक्रिया, है ना। निर्णयन एक अलग चैप्टर था, अपन लोगों ने पूरा उसको पढ़ा है, प्लेलिस्ट में चेक कर लीजिएगा। तो क्या इसका आंसर हो जाएगा? उद्देश्य तथा अपेक्षित संसाधनों का निर्धारण। उच्चाधिकारी, उच्चाधिकारों और अधीनस्थ के बीच होने वाला संचार कहलाता है लंबवत संचार, विकर्णीय संचार, क्षैतिज संचार, इनमें से कोई नहीं। बताइए। लंबवत संचार, कौन सा? लंबवत संचार। सही व्यक्ति को सही काम का आधार है नियोजन, संगठन, समन्वय या नियुक्तिकरण। बताइए। नियुक्तिकरण, यही तो है, सही व्यक्ति को सही काम मिल जाए तो यही तो नियुक्तिकरण है, है ना। यहां पर दोस्तों भर्ती भी दे सकता है वो, लेकिन भर्ती में गलती मत करना आप, नियुक्तिकरण ही आता है। इस प्रश्न पे बहुत डिस्कस किया था एक बार, है ना। सीखने का तत्व है क्रियात्मक प्रशिक्षण, रुचि, निर्णय ज्ञान या सभी। सीखने का तत्व है क्रियात्मक प्रशिक्षण, रुचि, निर्णय ज्ञान या ये सभी, ये सभी। संचार के साधन हैं तार, टेलीफोन, रेडियो, टेलीविजन, टेलेक्स या सभी। संचार के साधन हैं, बताइए। संचार के तार, टेलीफोन, रेडियो, टेलीविजन, टेलेक्स, ये सभी हैं।
आवेदन पत्र में मुख्य प्रश्नों का चुनाव करना चाहिए। प्रार्थी की योग्यता व रुचियों की जानकारी के लिए, प्रार्थी के व्यक्तित्व व नैतिक जीवन की पूर्ण जानकारी के लिए, प्रार्थी के कार्य करने की योग्यता व अनुभव की जानकारी के लिए या उपर्युक्त सभी। प्रार्थी के व्यक्तित्व व नैतिक जीवन की पूर्ण जानकारी के लिए। यही होता है आवेदन पत्र में मुख्य प्रश्नों का चुनाव करना। क्लियर। नियंत्रण कार्य में सम्मिलित नहीं होते। नियंत्रण कार्य में सम्मिलित नहीं होते। निर्धारित मानकों के विरुद्ध वास्तविक निष्पादन का मापन, विचलनों को सही करने हेतु सुधारात्मक कार्यवाहियां, विचलनों की पहचान, कर्मचारियों को अभिप्रेरण। तो 191 का क्या हो जाएगा दोस्तों? कर्मचारियों को अभिप्रेरण। फिर से समझिए, नियंत्रण कार्य में सम्मिलित नहीं। जब हम नियंत्रण करते हैं तो उसमें क्या सम्मिलित नहीं है? तो निर्धारित मानकों के विरुद्ध वास्तविक निष्पादन का मापन, मापन होता है भाई नियंत्रण काम में। विचलनों को सही करने हेतु सुधारात्मक कार्यवाहियां, ये भी होगा। विचलनों की पहचान भी नियंत्रण के अंतर्गत होगी, पर कर्मचारियों को अभिप्रेरणा यानी कर्मचारियों को मोटिवेट करना नियंत्रण के अंतर्गत नहीं आता। Dictionary of economic and commerce अठारह सौ उन्नीस सौ सत्तर के लेखक निम्नलिखित में से हैं। Dictionary of economic and commerce, इसको तो आप लोग नहीं भूलेंगे। J L Hansen, S M Andrew Carnegie, S M Lewis या एडम स्मिथ। कौन है इसके, जल्दी बता दीजिए। जे एल हैंसन, बिल्कुल आप लोग सही हैं, पढ़ा है ना भाई तो सही होगा। साधारण नीतियों में निम्नलिखित में से क्या सम्मिलित नहीं है? परिवाद निर्धारण संबंधी नीति, स्वास्थ्य सुविधा संबंधी नीति, कर्मचारी सुविधा संबंधी नीति या सभी। परिवाद निर्धारण संबंधी नीति। नेता और अनुयायियों के बीच संबंध होते हैं क्रियाशील, दिखावटी, निष्क्रिय, इनमें से कोई नहीं। क्रियाशील कैसे होते हैं? क्रियाशील। क्लियर। अभिप्रेरण के ईआरजी थ्योरी के प्रतिपादक हैं मैकग्रेगर, मैक्लीलैंड, मैस्लो या क्लेटन सावरकर। क्लेटन सावरकर कौन है? क्लेटन सावरकर। ठीक। क्या करना चाहिए इसका पूर्व निर्धारण करना नियोजन हेड, इसमें वैकल्पिक उद्देश्य, नीतियों, कार्य नीतियों और कार्यक्रमों में चयन करना शामिल है। यह परिभाषा दी हेनरी फेयोल ने, कूट्ज और ओडोनेल ने, मेरी कुशिंग नाइल्स ने या एम ई हार्ले ने। किसने दी है बताइए? एम ई हार्ले ने। किसने? एम ई हार्ले ने। पूर्वानुमान सार है नियोजन का, अभिप्रेरण का, संगठन का या नियंत्रण का। पूर्वानुमान सार है नियोजन का, अभिप्रेरण का, संगठन का या नियंत्रण का।
नियोजन का, ठीक। अंगूरी लता संचार के कई कारणों में प्रमुख है। मित्रों एवं सहयोगियों की बातचीत, उत्तेजना एवं असुरक्षा की भावना, ताजी सूचनाएं, उपर्युक्त सभी। उपर्युक्त सभी। अंगूरी लता संचार के कई कारणों में प्रमुख है। मित्रों एवं सहयोगियों की बातचीत, उत्तेजना एवं असुरक्षा की भावना, ताजी है, ताजी सूचनाएं और सभी। क्रियात्मक प्रबंध के अंतर्गत आने वाली विभिन्न संगठनात्मक क्रियाएं हैं। विभिन्न संगठनात्मक क्रियाएं हैं। सेवी वर्गीय, उत्पादन, विपणन एवं वित्त, भाई साहब ये तीनों हैं, इसके अलावा और भी हैं। संगठन संरचना संगठनात्मक व्यवहार के लिए कंकाली क्लेवर को प्रकट करती है। परिभाषा किसकी है? कंकाली क्लेवर, याद करिए। फ्रेंड लुथांस पहले ही नंबर पे हैं, यही इसका आंसर भी है। बाकी तीन और कौन कौन से थे? कूट्ज और ओडोनेल, विलियम एच न्यूमैन, इनमें से कोई नहीं। तो क्या आंसर हो जाएगा? फ्रेड लुथांस, फ्रेड लुथांस। चलिए दोस्तों, तो आज की जो अपनी टेस्ट सीरीज है ये यहाँ पर समाप्त होती है। कल अपन मिलेंगे अगली टेस्ट सीरीज में। आप लोग इन टेस्ट सीरीजों पर विशेष ध्यान दें, इससे आप लोगों को समझ में आएगा कि पेपर का लेवल कैसा है। और जिनका पंद्रह तारीख को पेपर है उनसे तो खास तौर पर निवेदन है कि आप लोग इनको ज़रूर देख लें। और जो पुरानी क्लास है प्रबंधन की, और जैसे कि आपका जो भी टॉपिक क्लियर नहीं हो, मान लीजिए प्रबंधन में अभिप्रेरणा नहीं आ रहा, नियंत्रण नहीं आ रहा, संगठन नहीं आ रहा है ना, या फिर आपको व्यावसायिक वित्त नहीं आ रहा, लेखांकन नहीं आ रहा, आप जाइए चेक करिए, पढ़ने लगिए। प्रत्येक में सौ से डेढ़ सौ लाइनें हैं, तीस से पैंतीस मिनट का एक लेक्चर है, आप लोगों को पूरा समझ में आ जाएगा, प्रश्न आपके फंस जाएंगे वहाँ से। इसी प्रकार आप विज्ञान में चले जाइए, hindi में नहीं आ रहा समझ में तो hindi वाले में आप जा सकते हैं। चलिए दोस्तों, इस प्रकार अपन क्लास अपनी आज की समाप्त करते हैं। कल मिलते हैं अगली टेस्ट सीरीज में।